श्रावण मास के शुरू होते ही प्रदेश भर में आगामी 22 जुलाई से कांवड़ यात्रा की शुरुआत हो जाएगी, जिसमें प्रत्येक साल लाखों श्रद्धालु नीलकंठ महादेव में जल चढ़ाने पहुँचते हैं। इसको देखते हुए पौड़ी जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने यात्रा को शांतिपूर्ण रूप से संपन्न कराने और कांवड़ियों की सुरक्षा व्यवस्था के लिए कमर कस ली है। कांवड़ यात्रा तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। जिलाधिकारी डॉक्टर आशीष चौहान ने बताया कि जनपद के कांवड़ क्षेत्र को सुरक्षा और सुव्यवस्था की दृष्टि से सात सेक्टरों में बांटा गया है, जिनमें 27 सेक्टर मैजिस्ट्रेट तैनात रहेंगे। बिजली व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने के लिए 175 सोलर लाइट लगाई जा रही हैं। सफाई की व्यवस्था के लिए 180 सफाई कर्मी तैनात किए जाएँगे।
कांवड़ यात्रा को लेकर के प्रशासन माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा भी इस पर एक बैठक की गई थी और उस, उस बैठक में हमें जो निर्देशित किया गया उसी के क्रम में वॉर फुटिंग पे हमारी तैयारियाँ चल रही है और सात सेक्टर्स बने हैं नीलकंठ क्षेत्र में और लगभग सात जोनल और सत्ताईस सेक्टर मैजिस्ट्रेट्स हमारे नियुक्त रहेंगे। जल संस्थान नगर पालिका नगर पालिका के साथ में जिला पंचायत की जो टीम है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है और हमारा पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट सभी लगभग इसके लिए पूरी तरह मुस्तैद हैं। एक सौ पचहत्तर सोलर स्ट्रीट लाइट्स लगाई जा रही हैं, 180 सफाई कर्मचारी रहेंगे, चार मोबाइल टॉयलेट प्लस इस तरीके से कई सारी चीज़ें जो दी जानी है श्रद्धालुओं या तीर्थयात्रियों के सुविधा के लिए, वो सब प्लानिंग भी की गई है और उस पर काम किया जा रहा है। उसके लिए जो कंट्रोल रूम पुलिस के स्तर पे जो बनाया जाना है या सीसीटीवी कैमराज भी हैं, मंदिर समिति के भी बारह हैं और पुलिस के द्वारा भी चार से पाँच नए कैमराज लगाए जा रहे हैं, तो उसमें हम इन सारी गतिविधियों पे कड़ी नज़र रखेंगे।